नमस्ते दोस्तों, मैं Suman sharma आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Suman Education hub में। आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि Tally Prime से आप जेसोन की फ़ाइल को कैसे एक्सपोर्ट करेंगे। जब आप GSTR-1 की रिटर्न फाइल करते हैं एंड वहाँ पे आप प्रिपेयर ऑफलाइन का ऑप्शन चूज़ करते हैं एंड जेसोन की फ़ाइल को अपलोड करके अगर आप अपनी रिटर्न को फाइल करते हैं तो उसके लिए सबसे पहले आपको Tally Prime से जेसोन की फ़ाइल फॉर्मेट में आपको अपने GSTR-1 के रिपोर्ट को एंड समरी को वहाँ पे एक्सपोर्ट करना होता है। तो उसी समरी को आपको कैसे एक्सपोर्ट करना है ये मैं आपको बताने वाली हूँ। Tally Prime को ओपन कर लीजिए, गो टू पे क्लिक करके GSTR-1 की रिपोर्ट्स को आपको ओपन कर लेना है। यहीं से आप एल्ट एफ टू प्रेस करके डेट को चेंज कर लीजिए। डेट चेंज करने के बाद सपोज़ कीजिए अगर हम अगस्त मंथ का GSTR-1 का जेसन फाइल यहाँ पे एक्सपोर्ट कर रहे हैं तो डेट सेलेक्ट करने के बाद आप यहाँ ऊपर देखेंगे अनसर्टेन ट्रांजैक्शन, तो यहाँ पे आपका जो भी अगर एक नंबर दो नंबर जो भी शो हो रहा है उसको क्लिक करके आपको सही करना है। यहाँ पे अनसर्टेन ट्रांजैक्शन में ज़ीरो शो होना चाहिए। नीचे आप देखेंगे तो B to B, B to C, B to C small, credit note, debit note, ये सारे आपको टेबल वाइज शो होंगे। आपने जो भी एंट्री जहाँ पे की होगी वो एंट्री आपको यहाँ पे शो होगी। एंड यहाँ पे नीचे आप देखेंगे तो आपको यहाँ पे HSN wise summary and document summary show होगी नीचे, तो इस टाइप से आप डिटेल देख सकते हैं। अब आपको एक्सपोर्ट पे क्लिक करना है, ई रिटर्न पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे हमारा जो जीएसटी नंबर है वो फिल नहीं है इसलिए एरर शो हो रहा है, तो फिल करेंगे हम यहाँ पे जीएसटी नंबर। तो जीएसटी नंबर फिल करने के बाद जब यहाँ पे मैं इस स्क्रीन को एक्सेप्ट करूँगी, यहाँ पे जीएसटी नंबर फिल कर लेते हैं। जीएसटी नंबर फिल करके आपको यहाँ पे इस स्क्रीन को सेव कर लेना है। स्क्रीन सेव करते ही आपके पास एक्सपोर्ट वाली विंडो ओपन हो जाएगी। तो यहाँ देखिए सबसे पहले आपको फाइल का फॉर्मेट शो हो रहा है, तो यहाँ पे तीन फाइल फॉर्मेट शो होता है। तो हमें इस फाइल को जेसोन में करना है कन्वर्ट, एक्सपोर्ट करना है तो हम जेसोन सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको फाइल पाथ करना है, फाइल नेम आप रीनेम कर सकते हैं। एंड उसके बाद देखिए यहाँ पे export HSN S S C summary yes कर दीजिए, डॉक्यूमेंट को भी यस कर दीजिए एंड सेंड पे क्लिक कर देंगे तो आप यहाँ देख सकते हैं ये वाली जो फाइल है वो हमारी GSTR-1 की जो समरी है जेसन फाइल फॉर्मेट में एक्सपोर्ट होके यहाँ पे रेडी है। अब आप यहाँ पे जब GSTR-1 reports आपको रिटर्न फाइल करनी होगी तो GSTR portal पे आप लॉगिन कर लीजिए एंड वहाँ पे आपको GSTR-1 में प्रिपेयर ऑफलाइन पे क्लिक करके एंड इस फाइल को वहाँ पे अपलोड कर देना है। Tally Prime से आप इस टाइप से जेसन फाइल में अपने एक्सपोर्ट कर सकते हैं डाटा।